Friends, welcome to the channel. आज की वीडियो होने वाली है जो ugc है उसकी क्या गाइडलाइंस है, ugc एग्ज़ाम्स के बारे में क्या बोल रहा है कि एग्ज़ाम्स कैसे लेंगे फाइनल ईयर के, या फिर एग्ज़ाम्स को कैंसिल करने के लिए जो ऊपर से नोटिस आया है उसके रिगार्डिंग ugc का क्या कहना है, और एग्ज़ाम्स होंगे तो ऑनलाइन होंगे, ऑफलाइन होंगे, और कैंसिल पूरी तरह से हो गए हैं या नहीं। आपके सभी के जो भी डाउट्स हैं एग्ज़ाम से रिलेटेड वो सभी डाउट्स इस वीडियो में क्लियर कर दूँ। इस वीडियो में फाइनल ईयर के बारे में, री के बारे में, सभी के बारे में डिस्कस करेंगे। फर्स्टली मैं फाइनल ईयर के बारे में बता दूं कि ugc ने फाइनल ईयर के रिगार्डिंग क्या बोला है। फर्स्टली फाइनल ईयर के बारे में बोला है कि फाइनल ईयर के जो हैं एग्ज़ाम्स कैंसिल नहीं होंगे, ठीक है। UGC कैलेंडर 2020 क्या बोला है, according to latest UCG guideline university will have to conduct final year exam by September 30। September 30 से पहले फाइनल ईयर के एग्जाम करवाने होंगे। डिसीजन हैज़ रिसीव्ड, ठीक है। एंड uh, तुम पता होगा कि नंबर ऑफ केसेस क्या हैं, इंक्रीज होते ही जा रहे हैं, तो आई डोंट थिंक कि फर्स्ट सेकंड थर्ड ईयर के एग्जाम्स होंगे, बट फिर भी जो ugc क्या बोल रहा है वो हम इस वीडियो में देख लेते हैं। Delhi government had decided to cancel all semester and final exams of the university and asked the university authority to come with the alternative evaluation plan। ठीक है, कि क्या बोला है दिल्ली गवर्नमेंट ने कि तुम ये फाइनल ये जो सारे सेमेस्टर के एग्जाम्स है वो क्या कर दो, कैंसिल कर दो, but this decision is applicable only to university under the Delhi government. जो दिल्ली दिल्ली गवर्नमेंट ने बोला है वो सिर्फ इनके जो दिल्ली गवर्नमेंट के अंडर जो यूनिवर्सिटीज आती हैं उनमें सिर्फ लागू होगा, जो है लाइक नेशनल लॉ university दिल्ली, ठीक है। ये तो ये बात होगी। एंड स्टेट के बारे में क्या बताया, state government can make their own decision, ठीक है। अ, अभी स्टेट में कब लागू होगा, जब स्टेट गवर्नमेंट अपने खुद डिसीजन लेके उनको स्टेट गवर्नमेंट डिसीजन लेगी एंड उन यूनिवर्सिटीज़ को सेंड करेगी, उससे ये लागू होगा। तो ये हमारा फाइनल ईयर के बारे में था। सब मोर इम्पोर्टेंट यहाँ पे क्या बताया हुआ है कि academic calendar UCG prepared has vetted by home minister by health expert have to conduct before decision, ठीक है। ये तो कुछ नहीं है कि सितंबर से पहले हमें करवाना होगा। Final year scores are very important, it would not be, मतलब फाइनल ईयर के जो एग्जाम्स है वो बहुत इंपॉर्टेंट, स्कोर्स बहुत इंपॉर्टेंट, तो फाइनल ईयर के एग्जाम्स तो होंगे। Final years results are statement of their ability which has a global acceptance, ठीक है। हमें सबको पता होता है कि फाइनल ईयर के एग्जाम से ही डिसाइड होता है, ठीक है, कि कितने कितना क्या स्कोर रहा ओवरऑल कोर्सेज में भी वगैरह। तो फाइनल ईयर के एग्जाम है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। UCG took the decision after considering the future prospective of the large number of students, ठीक है, लार्ज नंबर ऑफ स्टूडेंट के फ्यूचर को ध्यान में रखते हुए उन्होंने ये डिसीजन लिया है। There is no pressure on the हाँ ये भी बोला गया है कि जो प्रेश जो एग्ज़ाम्स होंगे, अब ये भी बहुत ज़्यादा बच्चों के मन में डाउट्स आ रहा है कि ये जो एग्ज़ाम्स होंगे ऑनलाइन होंगे या ऑफलाइन होंगे, तो कोई प्रेशर नहीं है इसके रिगार्डिंग। ये ऑनलाइन भी हो सकते हैं, ऑफलाइन भी हो सकते हैं और ये मिक्सड भी हो सकते हैं। अब ये गवर्नमेंट पे डिपेंड करता है कि एग्ज़ाम्स को कैसे कंडक्ट करवाएगी, ठीक है। और जिस जो एग्ज़ाम नहीं दे पाएंगे उनको एक दूसरा चांस भी मिलेगा एग्जामिनेशन के लिए, ठीक है, एनी डे अदर डेट पे या फिर, ठीक है, टाइम के अकॉर्डिंग वो university तुम्हें बता देगी। ये तो finalyear के बारे में था, कुछ और इम्पोर्टेंट्स भी बताती हूँ तुम्हें। और यहाँ पे देखो UCG ने क्या बोला, UCG guidelines है एग्जाम के लिए कि राज्य सरकार पर UCG कर सकती है कार्रवाई। तो इसके अकॉर्डिंग मैं आपको बता दूं यहाँ पे क्या बता रखा है कि UCG ने बोला है कि अंतिम वर्ष के विश्वविद्यालयों की परीक्षाओं को रद्द करने के लिए तो कह दिया है, राज्यों को ऐसा अनुमति नहीं है कि आयोग के पास कार्रवाई की शक्ति करें, कुछ नहीं है। बट ये यहाँ पे ये बता रखा है कि जो हमारा एक्ट है 1956 की धारा 12 के अकॉर्डिंग राज्य सरकार यह निर्णय नहीं ले सकती अपने बेसिस पे, ठीक है। यहाँ पे तुम्हें जो बात है जो तुम्हारे लिए इम्पोर्टेंट है कि सभी university और कॉलेज के आगामी एग्ज़ाम रद्द कर दिए गए थे और कोरोना महामारी के कारण दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने university colleges के finalyear exam को रद्द करने को लेकर पीएम मोदी को पत्र आग्रह, पत्र लिखकर आग्रह भी किया। उन्होंने कहा है कि हमारे युवाओं के लिए कि एग्ज़ाम्स को रद्द किया जाए, इसके लिए लेटर उन्होंने भेज दिया है उनके फ्यूचर को ध्यान में रखते हुए। केजरीवाल के बाद पंजाब के मुख्यमंत्री ने भी जो पीएम मोदी को लेटर सेंड कर दिया है, ठीक है। UCG की गाइडलाइंस के अकॉर्डिंग समीक्षा ने निर्णय लिया कि विश्वविद्यालय और इनकी ये निर्णय लिया गया कि अंतिम वर्ष, वर्ष की परीक्षाएं हैं वो होंगी, चाहे वो ऑफलाइन मोड में हो चाहे वो ऑनलाइन मोड में हो, और सितंबर के आखिरी तक ये परीक्षाएं ले ली जाएंगी। तो ये, ये कुछ क्लिप्स थी जो मैंने तुम्हें दिखाई। Now I want to show you the letter, ठीक है। UGC ने जो एक्चुअल में जो exams के रिगार्डिंग जो बताया है वो दिखा दूँ। UGC revised guideline for the examinations के लिए यहाँ पे इंट्रो दे रखा है, इंपॉर्टेंट नहीं, गाइडलाइंस क्या क्या है वो बता दूँ। Mode of terminal semester final exam, university are required to complete examination by the end of September in offline means pen और पेपर मोड में, या फिर ऑनलाइन, या फिर ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों, ठीक है। ये प्रॉपर UGC की वेबसाइट, वेबसाइट से है, ये रियल है कि गाइडलाइंस है कि mode of terminal means finalyear के एग्जाम्स कैसे होंगे, या तो ऑनलाइन होंगे या ऑफलाइन होंगे, और एंड ऑफ सितंबर तक एग्जाम्स हो जाएंगे। Provision of exams थोड़ा स्पेशल चांस, ठीक है।
कि जो भी स्टूडेंट्स है टर्मिनल में है, फाइनल एग्जाम में unable to appear in exam conduct, मैंने तुम्हें बताया था कि एग्ज़ाम में अगर वो नहीं पहुंच पाते हैं टाइम पे या फिर कोई और प्रॉब्लम आ जाती तो उनको दूसरा चांस भी दिया जाएगा, अपॉर्चुनिटी दी जाएगी, ठीक है, ये ये बता रखा है। And about the backlog of papers, ठीक है, जिनकी री आई हुई है किसी भी ईयर में उनके बारे में students of the terminal year final student having backlog should compulsory be evaluated by conducting exams, ठीक है, जिनकी री आई हुई है 1st ,2nd, 3rd ईयर में या फिर फाइनल ईयर में नहीं आई हुई, बात सुनो कि फाइनल ईयर में री है उनका अलग है और, और किसी ईयर में री है उनका अलग है, और किसी भी फाइनल ईयर को छोड़ के री है उनको तो एज इट इज़ आगे प्रमोट कर दिया जाएगा, और जिनकी री आई है फाइनल ईयर का में तो उनका एग्ज़ाम लिया जाएगा, कंपलसरी होगा उनका एग्ज़ाम, और ऑफलाइन भी हो सकता है ऑनलाइन भी हो सकता है, फिजिबिलिटी के अकॉर्डिंग और सुटेबिलिटी के अकॉर्डिंग वो टाइम और वो तुम्हें बता देंगे। Guidelines regarding the intermediate semester exam will remain unchanged, ठीक है, वो मैंने तुम्हें बता दिया था पहले कि इंटरमीडिएट का क्या होगा, पोस्टपोन हो जाएंगे एज इट इज़, ठीक है। Relevant detail if needed, this not important, ठीक है। तो ये ugc ने जो एक्चुअल सेंड किया था वो भी मैंने तुम्हें दिखा दिया और कुछ क्लिप्स भी बता दी। आई थॉट तुम्हें सभी डाउट्स क्लियर हो गए होंगे। अभी भी कोई डाउट्स हो तो कमेंट में बताना, मैं रिप्लाई ज़रूर करूँगी। एंड, uh, ऐसे ही latest news पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दो।